हमारा गणित में टॉपिक चल रहा था बहुपद पॉलिनोमियल। उस पॉलिनोमियल में आइडेंटिटी चल रही थी सर्वसमिका। तो हमारे पास जो हमने चार सर्वसमिका पढ़ ली थी, अब पांचवी सर्वसमिका है हमारे पास, ठीक है। तो ये है x plus y plus z का होल स्क्वायर। अगर तीन पद हो, त्रिपदी हो और उनके ऊपर स्क्वायर हो, तो इसका हम सर्वसमिका का हल करेंगे तो x square plus y square plus z square, तीनों के ऊपर square plus two x y plus two y z plus two z x, ये सर्वसमिका होती है। अब ये सबसे पहले मैं तो इसको प्रूव करके दिखाऊंगा, फिर इसी पे क्वेश्चन करके दिखाएंगे। तो करते हैं x plus y plus z का होल स्क्वायर, तो x plus y plus z को x plus y plus z से ही गुणा करना है, तो ये x इस पूरे से गुणा होगा, फिर ये y भी पूरे से गुणा होगा, फिर ये z भी पूरे से गुणा होगा। तो करेंगे x गुणा है किससे, x plus y plus z से, फिर ये वाला y plus का y भी गुणा है x plus y plus z से, फिर ये z ये भी गुणा है x plus y plus z से। गुणा करेंगे, इसको इससे गुणा किया एक्स स्क्वायर, फिर किया इसको इससे गुणा किया x y plus z x, या एक्स जेड लिख दो, एक ही बात है, plus y x plus y square plus y z plus z x plus z y plus z square. देखो पहले द्विघात दो घात वाले उनको एक जगह ले लेते हैं, ठीक है, लिख लेते हैं x square plus y square plus z square. फिर देखो एक्स वाई इसके समान कौन सा पद है, समान पद ढूंढेंगे, एक्स वाई के पास एक्स वाई, ये देखो वाई एक्स को एक्स वाई लिख सकता हूँ मैं, क्रम विनिमय नियम बता रखा है, तो इसका क्या हो जाएगा, एक एक्स वाई ये रहा, एक ये रहा, तो कितने हो गए, दो एक्स वाई हो गए। प्लस इसी प्रकार वाई जेड और ये वाई जेड, क्योंकि जेड वाई को मैं वाई जेड लिख सकता हूँ, तो y z y z two y z, ठीक है। फिर जेड एक्स और इधर जेड एक्स, तो ये भी टू जेड एक्स, ये हमारे पास सर्वसमिका बन गई। इस तरीके से हम इस सर्वसमिका का किस प्रकार से गुणा करने पर क्या प्राप्त होगा ये हम निकाल सकते हैं। अब इसमें क्वेश्चन जैसे हम इसका हल करते हैं, क्वेश्चन हल करते हैं, क्वेश्चन दे दे मान लो हमें Two x minus के y plus के थ्री जेड, इसका होल स्क्वायर। तो देखो यहाँ पे मैं ए बी लिख देता हूँ क्योंकि ऊपर x लिख रखा है तो आप कंफ्यूज ना हो, तो ए बी सी लिख देता हूँ मैं, ठीक है ना। Two a minus b plus three c, तो अब x की जगह ये पूरे x की जगह टू ए काम कर रहा है, y की जगह माइनस बी, निशान सादा लेना है, और ये z की जगह थ्री थ्री सी। तो x की जगह है तो हमें क्या लिखना है टू ए, y की जगह क्या आ रहा है देखो यहाँ प्लस है, यहाँ यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, तो माइनस का b, ठीक है, और यहाँ z की जगह थ्री सी। तो इसमें लिखेंगे तो क्या बन जाएगा, x की जगह टू ए लिख दिया प्लस y की जगह माइनस का b plus z की जगह थ्री सी, इसका होल स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर मतलब टू ए का whole square plus y square मतलब b का होल स्क्वायर और z three C का होल स्क्वायर प्लस के दो एक्स की जगह टू ए और y की जगह माइनस का b plus, यहाँ नीचे लिख देता हूँ टू वाई की जगह माइनस का b और z की जगह three c plus two into z की जगह थ्री सी और x की जगह टू ए। बस हल करना है, आंसर हो जाएगा। दो का इस वर्ग करेंगे तो कितना है चार, और ए ए गुणा ए ए स्क्वायर, देखो माइनस बी गुणा माइनस बी तो प्लस का बी स्क्वायर, माइनस बी को माइनस बी से गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस और बी स्क्वायर, ठीक है। इस इसी प्रकार तीन का वर्ग नौ और सी स्क्वायर प्लस में दो दूनी चार। अब देखो ये प्लस ये प्लस प्लस और इस माइनस से गुणा होगा तो यहाँ क्या आ जाएगा माइनस आ जाएगा, ठीक है ना, और ए और इंटू बी ए बी। इसी प्रकार इसको आएंगे तो देखो ये माइनस ये प्लस माइनस और ये प्लस तो माइनस, तो माइनस का निशान तो तीन दूनी छह बी सी। इसी प्रकार यहाँ प्लस है सभी, तीन दूनी छह दूनी बारह, तो प्लस के बारह सी ए। तो ये इसका हल हो गया। इस प्रकार हम इसको हल कर सकते हैं, ठीक है ना। या फिर इस रूप में दे रखा है तो इसका गुणनखंड निकालना हो तो इसी प्रकार हमें देखना है, तीन पदों के ऊपर स्क्वायर होना चाहिए और तीन पद ऐसे होने चाहिए जिसमें वेरिएबल देखना है दो दो कंबाइंड में है, तो इसका हम गुणनखंड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वाली सर्वसमिका, तो स्क्वायर वाली हमारी सर्वसमिका सभी कंप्लीट हो गई है। अब हम लेंगे क्यूब वाली, घात तीन वाली सर्वसमिका क्या है, x plus Y की घात तीन।
इसका मान क्या होता है, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, x plus Y की घात दो का मान हमने पढ़ रखा है पहले से, और उसको किससे गुणा करना है, x plus Y से, ठीक है। या फिर ऐसे कर लो, x plus Y into क्या लिख सकता हूँ, x plus Y का घात दो, क्योंकि इसका मान हमने पढ़ रखा है सर्वसमिका में। तो x plus Y into इसका मान क्या होता है, x square plus y square plus two x y, ठीक। अब देखो ये इससे भी गुणा होगा और ये इस पूरे से गुणा होगा, तो पहले तो x गुणा x square plus y square plus two x y plus y गुणा x square plus y square plus two x y। X को घात दो से गुणा किया तो घात तीन प्लस एक्स वाई स्क्वायर, यहाँ पे two x square y plus y से गुणा किया y x square plus y की घात तीन प्लस इसको इससे गुणा किया दो एक्स वाई स्क्वायर। देखो सबसे बड़ी घात तीन है तो ये रही एक ये रही, इन दोनों को एक जगह लिया है, तो x की घात तीन प्लस y की घात तीन, ठीक है, प्लस अब देखो टू एक्स स्क्वायर वाई और एक ये रहा एक्स स्क्वायर वाई, देखो इसको ऐसे लिख सकता हूं मैं, तो ये दोनों क्या हो गए, समान पद हो गए, तो दो और एक ये रहा कितने हो गए, तीन एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है। इसी प्रकार ये एक्स वाई स्क्वायर और इधर एक्स वाई स्क्वायर, तो ये दोनों एक जैसे पद हो गए, समान पद हो गए, तो ये भी कितने हो गए, तीन एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है ना। तो इसको एक तो इस फॉर्म में ले सकते हैं हम, ठीक है ना, इस रूप में भी काम में ले सकते हैं, ठीक है ना, और या फिर इस रूप में भी काम में ले सकते हैं, x की घात तीन y की घात तीन। यहां से देखो तीन दोनों जगह एक्स वाई एक्स वाई दोनों जगह है, तो कॉमन ले लिया, यहाँ क्या बचा x plus Y, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम दोनों रूप इसके काम में ले सकते हैं। अब यहां से एक सर्वसमिका और बनती है, ठीक है ना, काफी काम में भी आती है, कि वो कौन सी होती है, x cube plus y cube, ठीक है। अगर इसका मान निकालना हो, ठीक है, तो मैं इसी से बता देता हूं आपको जोड़ के। हमारे पास सर्वसमिका कौन सी छठी आ गई, क्या थी, x plus Y की घात तीन, क्या माना है इसका, x की क्यूब प्लस y की cube plus three x y into x plus y, या फिर अलग अलग रूप में लिख लो, एक ही बात है, ठीक है। खोल के ब्रैकेट को, अब देखो अगर हमें इस रूप में दे रखी हो x की घात तीन और y की घात तीन, इसका मान निकालना है, इसका मान निकालना है तो इसको तो यहीं रखेंगे, इसको तो मैं यहीं रख रहा हूँ, x की घात तीन प्लस y की घात तीन, ठीक है। इस वाले पार्ट को उठा के इसके पास ले जाऊंगा तो x plus y के ब्रैकेट में घात तीन, ये इधर आएगा तो minus three x y into x plus y, ठीक है। ये पूरा ये पूरा एक पद हो गए और इसको उठा के इधर ले आए, ठीक है। यहां से क्या कॉमन आ रहा है देखो x plus Y इस, इसमें भी है इसमें भी है, तो x plus Y मैंने बाहर निकाल लिया, अंदर क्या बचा, यहाँ घात एक घात बाहर चली गई तो एक दो घात अंदर बच गई तीन में से, ठीक है, माइनस के थ्री एक्स वाई, ये ऐसा कैसा, ठीक है। यहां से x plus Y ऐसा कैसा गया, इसको हल करेंगे। ये सर्वसमिका हमने पढ़ रखी है क्या, x square plus y square plus two x y, और ये है माइनस के थ्री एक्स वाई बराबर x की घात तीन और y की घात तीन, ठीक है। तो क्या बन जाएगी x plus y x square plus y square. अब देखो तीन एक्स वाई माइनस के दो प्लस के, सेम पद है, समान पद है, लाइक टर्म है, तो क्या आ जाएगा माइनस का एक्स वाई बच गया बराबर x की घात तीन और y की घात तीन। तो ये दोनों सर्वसमिका बन जाती हैं जो आपको याद रखनी है, क्योंकि एग्जाम में इस पे भी बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो इसको सर्वसमिका को भी याद रखना है। मतलब मैं इसको डायरेक्ट सीधे रूप में लिखूं तो ऐसे लिख सकते हैं x की घात तीन y की घात तीन बराबर क्या होता है, इन दोनों को बगैर घात के लिखो प्लस में, फिर इंटू में एक एक घात कम कर दो और दोनों को निशान चेंज करके मल्टीपल में लिख दो, ठीक है ना। इस प्रकार इस सर्वसमिका को भी हम आराम से आसानी से कर सकते हैं। अब इनसे आधारित हम क्वेश्चन करेंगे, तो हम इसका क्वेश्चन करते हैं, जैसे ऐसे कर लो वन हंड्रेड टू का होल क्यूब, ठीक है, इसको करते हैं। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, सौ प्लस दो इसकी घात तीन, ठीक है, सौ प्लस दो की घात तीन लिख सकता हूँ। तो मतलब ये तो किसका x का और ये किसका काम कर रहा है y का। तो हमारे x की जगह तो कितना है सौ है और y की जगह कितना है दो, लिख देंगे, इसमें लिखेंगे तो इधर लिखा तो सौ प्लस दो की घात तीन, इधर रखा सौ की घात तीन प्लस दो की घात तीन प्लस तीन गुणा सौ गुणा y की जगह दो इंटू सौ प्लस दो, ठीक है, इसको गुणा करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, तीन बार है, ऐसे सौ गुणा सौ गुणा सौ, ठीक है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये छह बिंदु लगा देंगे। ठीक है, इसी प्रकार दो की घात तीन का दो गुणा दो गुणा दो, तो दो गुणा दो गुणा दो, दो दूनी चार दूनी आठ, ठीक है, प्लस देखो तीन दूनी छह, छह को सौ से गुणा किया छह सौ, और गुणा सौ प्लस दो। देखो इसको जोड़ के गुणा करोगे थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकती है, तो इसको यहाँ ब्रैकेट में वैसे ही गुणा करना है खोल के, सौ गुणा छह सौ, तो सौ गुणा छह सौ, सौ को छह से छह सौ से गुणा करोगे दो जीरो प्लस, चलो एक बार दिखा देता हूं आपको, सौ गुणा छह सौ गुणा ये इससे भी गुणा होगा और ये इससे भी गुणा होगा, प्लस छह सौ गुणा दो, ठीक है, तो प्लस आठ प्लस इसको गुणा किया छह सौ के आगे दो जीरो प्लस इसको गुणा किया छह दूनी बारह, सबको जोड़ दो, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले देखो इकाई का अंक कितना है आठ, ढाई में जीरो आ रही है, ठीक है, सैकड़े में दो आ रहा है, इसमें दो आ रहा है सैकड़े में, ठीक है, चौथे स्थान पे एक आ रहा है, पांचवे पे छह आ रहा है, पांच स्थान तक हो गए, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, जीरो एक, ये आपका आंसर, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम इसका हल कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। अब देखो इसकी हम एक एक और सर्वसमिका बना सकते हैं। अगर यहाँ x की y की प्लस की जगह माइनस हो, मतलब यहाँ प्लस की जगह माइनस वाई हो ऐसे, फिर क्या बनेगा? देखो प्लस की जगह अब मैं इसको माइनस बनाना चाहूँ तो मैं इसको सर्वसमिका को ऐसे लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी। इसको x minus Y के होल क्यूब बन जाएगा। तो मतलब जहां भी y है वहां क्या लिख दूं मैं, माइनस का लिख दूं, यहाँ भी माइनस का लिख दूं, यहाँ भी माइनस का लिख दूं। तो एक नई सर्वसमिका क्या बन जाएगी हमारे पास, वो बन जाएगी x minus Y की होल क्यूब बराबर, ठीक है, x cube plus, अब देखो माइनस वाई गुणा माइनस वाई गुणा माइनस वाई, माइनस को माइनस से गुणा किया प्लस, प्लस को माइनस से गुणा किया माइनस, और ये प्लस तो माइनस, माइनस वाई की घात तीन, मतलब यहाँ माइनस होगा तो यहाँ भी माइनस आएगा, प्लस और minus minus three x y, ठीक है, इंटू ये x और ये प्लस माइनस माइनस वाई, ठीक है। ये हमारी एक नई सर्वसमिका है जो आपको याद रखनी है, मतलब इसी के समान प्लस माइनस वाली, अगर प्लस हो यहाँ x plus Y हो होल क्यूब हो तो क्या होती है, x cube plus plus y cube plus three x y into x plus y, अगर यहाँ माइनस हो तो y, जो y वाली जहां भी टर्म दिख रही है वहां हमको क्या क्या लिख देना है, माइनस लिख देना है। तो इसको भी हम कर सकते हैं, ठीक है। इसका क्वेश्चन आपको करना है, कमेंट्स बॉक्स में हमें मेरे को लिख के भेजना है। अगर आपको नहीं आता तो मैं करके दिखाऊंगा। इस वाले क्वेश्चन को आपको करके देखना है। क्या लिख सकता हूँ, सौ माइनस एक की घात तीन, मतलब x का मान क्या है सौ और y का मान क्या है एक, ठीक है ना। इसमें रखेंगे इस सर्वसमीका में इसका आंसर। तो आपको फाइंड आउट करना है और फिर मेरे को बताना है, ठीक है।